Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे, जहां हम बातें करते हैं फैशन, ब्यूटी, लाइफस्टाइल, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो फ्रेंड जय श्री कृष्णा, राधे राधे। इसके पहले मैं एकादशी का व्रत का और पूजा का वीडियो शूट कर चुकी हूँ और मेरा बी पी थोड़ा सा डाउन <laughs> रहता है और दिक्कत होती है मुझे, तो इस समय हस्बैंड बैठे थे। तो आज आप लोगों को कथा जो है वो पतिदेव सुनाएंगे। <laughs> तो आज जैसे आप लोग बड़ा बोलते हैं ना, जीजू नहीं बोलते, जीजू नहीं बोलते, तो आज आप आनंद लीजिए अपने जीजू के मुख से जो है वो कथा का। बहुत अच्छी कथा पढ़ते हैं, मुझसे अच्छी पढ़ देते हैं कि एक चीज़ आपको समझा देंगे। और तो फ्रेंड्स आज आप इनके मुख से कथा करनी है, सामने मैं बैठी हूँ क्योंकि ये सामने नहीं आएंगे, मिस्टर इंडिया जो हो गए। <laughs> तो चलिए फ्रेंड्स मैं इनको जो है माइक लगा देती हूँ ताकि ये आपको कथा सुना सके। चलिए भैया शुरू करिए।
भगवान कृष्ण बोले, हे युधिष्ठिर, माघ मास कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम षटतिला है।
हाँ। हाँ। हम्म।
इसमें एक तिल से स्नान, दो तिल से उपटन, तीन तिल का हवन, चार तिलांजलि यानी तिल सहित ठाकुर की चरणोदिक, पांच तिल का भोजन, छह तिल का दान।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। हम्म।
यह षटतिला कहलाती है। इसका महात्म पुलस्त्य ऋषि ने दालभ्य को सुनाया था।
हम्म।
तब आगे नारद जी को मैंने बताया, क्योंकि इसमें मेरी पूजा की जाती है।
हम्म। हम्म।
इस कारण नारद मेरे पास आया और मैंने आंखों देखी बात सुनाई। एक ब्राह्मण ब्राह्मणी थी, वह चंद्रायणादि व्रत किया करती थी। व्रत करते करते दुर्बल हो गई। व्रतों के प्रभाव से उसके समस्त पाप नष्ट हो गए। मैंने विचार किया, अब यह मरने वाली है, स्वर्ग अवश्य जाएगी, परंतु खाली हाथ जाकर इससे कुछ दान मांग लूं जिससे स्वर्ग का तोशा भी कुछ बन जाए। मैं वैकुंठ लोक को त्याग मृतलोक में आया।
हम्म।
बामन सदृश छोटा रूप बनाकर ब्राह्मणी के द्वार का भिक्षुक हुआ।
हम्म।
उसने मुझे मृत्यु पिंड दे दिया। कुछ दिन बाद उसने शरीर त्याग किया। व्रतों के प्रभाव से स्वर्ग गई और अपने ग्रह में केवल मृत्यु पिंड को देखा, अन्य वस्तुओं से शून्य था। वह अपने बिगड़े हुए भवन को देख न सकी। शीघ्र मेरी शरण में आकर पुकार करने लगी कि आप अच्छे फलदाता हो, मेरे चंद्रायणादि व्रतों का फल निष्फल कर दिया। मैंने उसे उसे उत्तर दिया, जो व्रत आपने किए हैं पापों को भस्म कर वह स्वर्ग में ले आए हैं, और जो हाथ से दिया वह भी आपको मिल रहा है। ब्राह्मणी बोली, यह दरिद्रता आप कैसे कटेगी? मैंने उससे कहा, जैसे नई बहू को नगर की स्त्रियां देखने आती हैं, वैसे तुमको देवांगना देखने को आएंगी। तुम द्वार बंद रखना।
प्रथम उनसे षटतिला एकादशी का महत्व सुन लेना। बिगड़ी को न बनाने का सुगम उपाय यही है। वह ब्राह्मणी अपने भवन में गई, द्वार बंद कर दिया। देव कन्या दर्शन को आई और कहा, द्वार खोलो, मुख दिखाओ। ब्राह्मणी बोली, पहले मुझे षटतिला एकादशी के महात्म को सुनाओ। स्त्रियां बोली, बिगड़े हुए भाग्य को संवारने वाली षटतिला एकादशी है। गौ हत्या, ब्रह्म हत्या इत्यादि महापाप करने वालों को भी मुक्त कर देती है। द्वार खोला तो मृत्यु पिंड का आम बन गया। जब व्रत किया तब सारे ग्रह में नंदन वन की विभूतियां प्रकट हो गईं। इस व्रत में एक तिल दान करने से एक हजार वर्ष तक स्वर्ग मिलता है।
एक तिल के दान से फ्रेंड्स, एक तिल के दान से एक हजार वर्ष। हम्म
फलाहार। इस दिन मुख्य रूप से तिल पट्टी का सागार शास्त्रों में लिखा है। तिल व खोआ से बनी सामग्री, दूध, फल आदि ले सकते हैं।
चलिए तो फ्रेंड्स, आपने तिल का महत्व देखा, मैंने आपको पूजा विधि में इसका महत्व बताया है कि आप अगर कुल्हड़ में भर के तिल दान करते हैं आपको हजार वर्षों का लाभ मिलता है, तपस्या का लाभ मिलता है। अपने अपने अलग अलग युग का अलग अलग जो है महत्व है। जैसे ही कलयुग में दान करने का महत्व है, अगर आप कलयुग में दान करते हैं तो इससे बड़ा महत्व और कुछ नहीं है। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि हर युग का महत्व है अपना अपना, तो कलयुग का विशेष है दान करना। तो मैं आगे चल के आपको इन सब चीज़ों पे भी जानकारी शेयर करूंगी। तो कैसे लगी आज आपको हस्बैंड ने कथा सुनाई है <laughs> चैनल पर, इनकी पहली कथा है, क्योंकि मेरा बी पी डाउन था, मेरे सर में बहुत दर्द चल रहा है फ्रेंड, पता नहीं क्यों मेरी तबीयत इस समय बहुत गड़बड़ चली, मेरे हाथ पैरों में बड़ा दर्द रहता है, तो परेशान थी मैं। तो बोले कि लाओ मैं सुना देता हूँ, तू मत परेशान होता है। हस्बैंड बहुत अच्छे हैं, बहुत हेल्प कर देते हैं। <laughs> तो फ्रेंड चलिए मैं मिलती हूँ आपसे विदा न्यू वीडियो, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे। <laughs> सर क्यों हिला रहे हैं? तो फ्रेंड्स ये सर हिला रहे हैं कि हम इनको तेल लगा रहे हैं।
राधे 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 राधे।
राधे राधे फ्रेंड्स, आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे विदा न्यू वीडियो, तब तक के लिए जय Shri Krishna, Radhe Radhe, bye bye friends, bye bye.